नमस्कार प्रिय मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत स्वागत है DSR_ZONE में। मित्रों, बुरे से बुरा, खराब से खराब हो चुका संबंध सुधरेगा इस उपाय से। जी हाँ मित्रों, एक ऐसा उपाय, एक ऐसा शक्तिशाली उपाय जो दो लोगों के बीच का जो भी मनमुटाव है, जो भी नाराजगी है, यदि कोई ऐसा व्यक्ति भी है जो बात भी करना बंद कर चुका है, किसी भी हद तक आपका संबंध जा चुका हो, रिश्ते कितने ही बुरे हो चुके हों, इस उपाय को कर लेना हमेशा के लिए सुधर जाएंगे। और मात्र सात घंटे में ये उपाय अपना प्रभाव, अपना असर दिखाना शुरू कर देता है। मित्रों, तेज पत्ते से होने वाला ये उपाय आप कर सकते हैं किसी भी दिन। उपाय को पूरे विश्वास से कर, पूरे यकीन के साथ कर, आपको इसके ऐसे सुखद परिणाम मिलेंगे जो आपने कल्पना भी नहीं की होगी। लाख जतन आप कर चुके हों, कई उपाय आप कर चुके हों, आपको फायदा नहीं मिल रहा, बस एक बार ये आसान सा उपाय कर लेना, आप देखेंगे आपके संबंध, आपके रिश्ते किस प्रकार से सुधर रहे हैं। जैसा कि बताया, पूरे विश्वास के साथ करें, यकीन के साथ करें। और आपने क्या करना, इस उपाय को आप शनिवार के दिन नहीं करेंगे, यानी सैटरडे के दिन नहीं करेंगे, अन्य किसी भी दिन आप इस उपाय को कर सकते हैं। उपाय को आपने प्रातः करना है, सुबह इस उपाय को आप करें। चार बजे से लेकर दोपहर दो बजे के बीच आप इस उपाय को कभी भी कर सकते हैं। उपाय शुरू करने से पहले स्नान किया हुए होने चाहिए। नहीं कर सकते किसी कारणवश तो अपने हाथ, मुंह, पैर अच्छे से एक बार धो लें। आपने एक स्थान पर बैठना है, जहां भी आप बैठेंगे एक आसन, कपड़ा कुछ भी बिछा लें और पूर्व दिशा की ओर, जिस ओर से सूर्य उदय होता है, ईस्ट की ओर मुख करके आपने बैठना है। आपने अपने साथ एक कटोरी रखनी है, उस कटोरी में पानी रखना है। कौन सा पानी? पीने योग्य पानी। अगर गंगा जल है तो बहुत अच्छी बात है, थोड़ा सा पानी रखना है आधी कटोरी के अनुमान, या वो पानी जो आप पीते हैं, साफ पानी, वो रख लें। एक आपने अपने पास तेज पत्ता रखना है, ठीक तेज पत्ता हो, टूटा हुआ सा ना हो, ठीक ठाक हो। उस तेज पत्ते को आपने सबसे पहले एक बार अपने सीधे हाथ से अपने माथे पर छुड़ा लेना है। उसके बाद उस पत्ते को हाथ में रखे रखे आपने उस व्यक्ति को जिसके लिए भी आप कर रहे हैं, चाहे स्त्री है या पुरुष है, pati_patni के लिए, पत्नी पति के लिए, premi_premika के लिए, प्रेमिका प्रेमी के लिए, कोई भी इस उपाय को कर सकता है। अगर कोई साथी मित्र है वो भी इसे कर सकता है, उसके लिए भी आप इसे कर सकते हैं।
अब आपने तेज पत्ता सीधे हाथ में पकड़ा हुआ है, उस व्यक्ति को स्मरण करें जिसके लिए आप इसे कर रहे हैं। आंखें बंद रखनी है। इतना करने के बाद अब आप आंखें खोलें और उस तेज पत्ते को पानी के ऊपर रख दें। जो पानी है कटोरी में उसमें डाल। डुबोना आवश्यक नहीं है, आप ऊपर से छोड़ दें, अपने आप जैसे भी रहेगा रहेगा। अब आपने क्या करना है, कटोरी को अपने उल्टे हाथ पर हथेली पर रख लें। सीधे हाथ से उठाएं, उल्टे हाथ की हथेली पर रखें, ऊपर से उस कटोरी को ढांक लें सीधे हाथ। पूरी ना भी डिगे कोई बात नहीं है, ऐसा नहीं है कि आपको दिख रही हो तो कोई परेशानी की बात है, पानी दिख भी रहा है कोई दिक्कत की बात नहीं है, ऊपर से आप ढक लें। उसके बाद आपने एक मंत्र का उच्चारण करना है। ओम श्योम श्योम अमुक वश्य वश्य स्वाहा। ओम श्योम श्योम अमुक वश्य वश्य स्वाहा। अमुक के स्थान पर उस व्यक्ति का नाम लेंगे, मंत्र को बोलेंगे आप ग्यारह बार। ग्यारह बार आपने ये मंत्र बोलना है। उसके बाद आप इस कटोरी को सामने ही नीचे रख देंगे और अपने सीधे हाथ की पांचों उंगलियां, कहने का अर्थ अंगूठा और चारों उंगली, एक बार हल्की सी उस पानी में डुबोएंगे और पानी को जमीन पर छिड़क देंगे। अब आपने वो कटोरी उस स्थान से उठानी है और एक साफ स्थान पर, ऊंचे स्थान पर, जमीन पर ना रखें, नीचे ना रखें, कोई मेज हो, किचन में कोई स्लैब हो वहां पर रख दें, या आप किसी भी ऐसी जगह पर जो ऊंचा स्थान हो, साफ हो, अपने अनुसार रख सकते हैं। इस कटोरी को किसी वस्तु से ढक दें, कोई भी प्लेट रख दें उसके ऊपर, कुछ भी बर्तन रख दें। इसके बाद आपने क्या करना है, जब ये तीस मिनट हो जाए, तीस मिनट आपने रखना है, आधा घंटा, उसके बाद आप इसे वहां से उठाएं। इस पानी को घर से बाहर आप एक साफ स्थान पर गिरा दें, पेड़ पौधा हो उसकी जड़ पर भी आप गिरा सकते हैं। उसके बाद आप वापस घर के भीतर आएं, अपने हाथ मुंह पैर फिर एक बार अच्छे से धो लें। ये जो कटोरी है इसे भी आप धोकर एक तरफ रख दें। यहाँ आपने ये उपाय कर लिया। अब मित्रों आप देखेंगे जो भी सामने वाला व्यक्ति है, मात्र सात घंटे में उसके दिल में आपके लिए फिर से जगह बनने लग जाएगी और वो इंसान अपने आप तड़प कराएगा, आपके पास करेगा आपसे बात। तो मित्रों ये है उपाय, आसान सा उपाय है, इसे आप कर सकते हैं अपने किसी भी रिश्ते, किसी भी संबंध को सुधारने के लिए। अब दे आज्ञा, फिर मुलाकात होगी एक ऐसे ही बहुत ही खूबसूरत से उपाय के साथ अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखें, खुश रहें। नमस्कार।